बाइबल वृत्तांतों, काव्यों और गद्यों जैसे विभिन्न साहित्यिक शैलियों में लिखी गई पुस्तकों का संग्रह है। हम में से अधिकांश लोग इस प्रकार के साहित्य से परिचित हैं।
हाँ, हम सभी जब वृत्तांत को देखते हैं तो उसे जान सकते हैं, जैसे गोदान या देवदास।
अधिकांश लोग काव्य को पहचान सकते हैं, चाहे वह हरिवंश राय बच्चन की हो या जावेद अख्तर के गीत हो।
हर दिन हम समाचार, लेख या निबंध जैसे गद्यों से घिरे होते हैं।
ये सभी उदाहरण आधुनिक भारतीय साहित्य हैं। ये सभी इस समय और संसार के इस क्षेत्र से आए थे।
लेकिन अगर मध्यकालीन अंग्रेजी साहित्य की बात करें तो वह एक अन्य स्थान और समय से है। ऐसे ही प्राचीन यूनानी लेख भी हैं।
प्रत्येक समय अवधि और संस्कृति अपना अनूठा साहित्य तैयार करती है।
बाइबल को अच्छी तरह से पढ़ने के लिए हमें यह ध्यान रखने की आवश्यकता है कि यह संसार के इस भाग से आती है और समय की इस मूल अवधि में लिखी गई थी।
तो प्राचीन यहूदी साहित्य में निराला क्या है?
एक प्रमुख विशेषता यह है कि इसमें बहुत विस्तृत विवरण नहीं है जो आधुनिक पाठक कहानियों और कविताओं से अपेक्षा करते हैं।
यह वास्तव में इसे सरल बनाता है।
परंतु वास्तव में यह बहुत जटिल साहित्य है। हर विवरण जो दिया गया है अर्थ रखता है।
यह बहुत अच्छा है, परंतु विवरण की कमी का अर्थ है कि कहानियाँ अक्सर अस्पष्टता से भरी होती है। मेरा कहने का अर्थ है, आरंभिक कहानियों से एक कहानी लेते हैं। आदम और हवा बगीचे में हैं। यह बोलने वाला सांप कहाँ से आया? परमेश्वर ने उसे वहाँ जाने की अनुमति क्यों दी? आदम और हवा की मृत्यु क्यों नहीं हुई, जैसे कि परमेश्वर ने कहा था? उस स्त्री की संतान कौन है जो सांप को कुचल देगी, परंतु वह सांप उसे डस लेगा?
हाँ, इस कहानी में बहुत सारी पहेलियाँ हैं। ये कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो हमारे पास है और जो उस विषय के लिए महत्वपूर्ण नहीं है जिस पर लेखक ध्यान केंद्रित कर रहा है, परंतु इनमें से कुछ अस्पष्टताएँ जानबूझकर रखी गई हैं।
जानबूझकर क्या यह गलत अर्थ की ओर नहीं ले जाएगा? लोग क्या अपना ही अर्थ नहीं लगा डालेंगे?
बाइबल के लेखकों ने इस प्रकार लिखकर यह जोखिम उठाया था। हम सभी बाइबल पर अपनी सांस्कृतिक धारणाएँ थोपते हैं, लेकिन उन्होंने स्पष्ट रूप से सोचा कि यह जोखिम लेना योग्य है। ये विषमताएँ वास्तव में आपको इसे पढ़ने और खोज करने का निमंत्रण देती हैं।
आपके कहने का अर्थ क्या है?
उदाहरण के लिए, स्त्री के वंशज द्वारा सांप को कुचलने और सांप द्वारा उसे डसे जाने की विचित्र प्रतिज्ञा में वह शब्द वंश हमारा ध्यान वंशावलियों की ओर ले जाता है।
जो देखो सब बाइबल के वृत्तांतों में पाई जाती है। उन्होंने हव्वा की वंशावली से राजा दाऊद और उसके वंशजों तक का पता लगाया। नए नियम में यीशु इसी राजसी वंश की संतानों से जुड़ा है। जब आप भविष्यवक्ताओं को पढ़ते हैं तो यशायाह ने इस राजा को दुख उठाने वाला सेवक कहा, जो अपनी प्रजा के लिए मर जाएगा। फिर प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में प्रतीकात्मक दर्शन है। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं? यह एक स्त्री और उसके वंशज के बारे में है। यह यीशु और उसके अनुयायी हैं, जो अपना प्राण त्याग कर अजगर पर विजय प्राप्त करते हैं।
हाँ, तो कहानी का प्रत्येक भाग अस्पष्टताओं से भरा हुआ है, लेकिन कुल मिलाकर अर्थ स्पष्ट है।
यह बाइबल की साहित्यिक उत्कृष्टता है। यह आपको पढ़ना जारी रखने और फिर प्रत्येक भाग का अर्थ दूसरे भागों के प्रकाश में समझने को विवश करता है।
यह जटिल लग रहा है। मुझे पता नहीं कि मैं यह सब कर सकती हूँ या नहीं।
वास्तव में आपसे यह अपेक्षा नहीं की जाती कि स्वयं सब कुछ एक ही बार में देख लें और तुरंत आपको पता चल जाए। लिखने की ऐसी सघन विधि आपको धीरे धीरे ध्यान से पढ़ने के लिए विवश करती है और साथ ही पूरे जीवन भर संपूर्ण बाइबल वृत्तांत पढ़ते रहने और बार बार पढ़ने की सक्रिय खोजी प्रक्रिया आरंभ करने को विवश करती है।
अच्छा, ठीक है, ध्यान करने वाला साहित्य।
हाँ, भजन संहिता एक में हम आदर्श बाइबल पाठक के बारे में पढ़ते हैं। यह वह है जो दिन रात पवित्र शास्त्र पर ध्यान करता है। इब्रानी में शब्द ध्यान का शाब्दिक अर्थ है बुदबुदाना या धीरे से बोलना। विचार यह है कि आप जीवन भर हर दिन धीरे धीरे अपने मन में बाइबल पढ़ें और फिर अपने दोस्तों के साथ इसके विषय में बात करें। पहेलियों को टटोलें, संपर्क बनाएँ, यह जानने का प्रयास करें कि इसका क्या अर्थ है। जब आप बाइबल को अपनी व्याख्या स्वयं करने देते हैं तो कुछ असाधारण होता है। बाइबल आपको पढ़ना आरंभ कर देती है, क्योंकि आखिरकार बाइबल के लेखक चाहते हैं कि आप इस कहानी को अपनी कहानी के रूप में अपनाएँ।
तो इस प्राचीन यहूदी लेखन शैली को तो निराले वृत्तांत और काव्यों और उपदेशों की रचना करनी चाहिए।
हाँ, और हम आगे उन सभी साहित्यिक शैलियों की खोज करेंगे जो बाइबल वृत्तांत से आरंभ होती है।